नमस्कार, स्वागत है आप सबका tvbharat24 के अंदर। मैं हूं मनोज सिंह राजपूत। आप देखना शुरू कर चुके हैं tvbharat24 का daily show the headlines. Cricket हम में से किन लोगों को नहीं पसंद है? हम सब लोगों को पसंद है, और खासकर अगर मैच इंडिया और पाकिस्तान का हो तो हम लोग छोड़ते ही नहीं है। अगर उसके ऊपर वर्ल्ड कप हो तो सोने में सुहागा हो जाता है। ऐसा ही कुछ हुआ है पाकिस्तान और इंडिया के मैच को लेकर। 15 अक्टूबर 2023 को होने वाले वर्ल्ड कप को लेकर एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ है, जिसको लेकर कई सारे क्रिकेट फैंस लाइक मी, हम सब लोगों के दिल टूटने वाले हैं। दरअसल खबर यह है कि 15 अक्टूबर को होने वाले क्रिकेट मैच को टालकर दूसरी तारीख रखने वाली है। जो गवर्नमेंट है उसने ये डिसाइड किया है कि जो मैच होने वाला है 15 अक्टूबर के दिन, उसी दिन पर पहला नवरात्रा है इंडिया के अंदर। नवरात्रा आप सब लोगों को पता होगा कि गुजरात के अंदर किस तरीके से इसको मनाया जाता है। वैसे तो पूरे इंडिया के अंदर ही मनाया जाता है, लेकिन गुजरात में खास तौर पर इसमें एक त्यौहार की तरह इसको सेलिब्रेट किया जाता है। और उसी दिन जब अगर क्रिकेट मैच होगा तो सुरक्षा एजेंसियों ने बीसीसीआई को ये बोला है कि आपको इस मैच को किसी भी तरीके से दूसरी तारीख के ऊपर शिफ्ट करना होगा, वरना सुरक्षा को लेकर कई सारी प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती है। इसी को ध्यान में रखते हुए बीसीसीआई ने आज के दिन यानी 25 जुलाई 2023 को एक मीटिंग बुलाई है। इसी से रिलेटेड कल यानी 25 जुलाई 2023 को बीसीसीआई ने दिल्ली के अंदर मीटिंग बुलाई है, जिसके अंदर 12 स्टेट के उन सारे जो खिलाड़ियों की जो टीमें होती है उनके जो हेड होते हैं उनको बुलाया है और दूसरी तारीख रखने के लिए कई सारे प्रस्ताव दिए हैं। अब इसके अंदर अभी तक किसी भी तारीख को लेकर कोई अपडेट नहीं है। अगर अपडेट आएगा तो tvbharat24 पर देखने को जरूर मिल जाएगा। सेक्स एक्सटॉर्शन कॉल के बारे में आप सब लोग कितने जानते होंगे। दरअसल ये वो चीज़ होती है जहाँ पर किसी बड़े शख्स को, बड़े राजनेता, बड़े फिल्म स्टार को ब्लैकमेल किया जाता है उसकी प्राइवेट फोटोज या फिर वीडियोस को लीक करने की धमकी को लेकर। ऐसा ही कुछ मामला निकल कर आया है एक बहुत बड़े राजनेता प्रहलाद सिंह पटेल के द्वारा, जहाँ पर उन, उन्होंने ये आरोप लगाया है कि दो व्यक्ति उन्हें लगातार परेशान कर रहे हैं, उनकी कुछ प्राइवेट फोटोज़ को पब्लिक करने को लेकर ब्लैकमेलिंग लगातार उनके साथ में हुई जा रही है। अब इसी को लेकर पूरी न्यूज़ क्या है पहले वो जान लीजिए। रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली पुलिस के अधिकारी ने यह बताया कि दोनों व्यक्तियों को जुलाई से पहले ही गिरफ्तार किया गया है। दोनों आरोपियों के नाम मोहम्मद वकील और मोहम्मद साहिब है। दिल्ली पुलिस ने अधिकारी को यह बताया कि इनका जो मास्टरमाइंड है मोहम्मद साबिर, वो अभी भी फरार है। उसे गिरफ्तार करने की कोशिश लगातार की जा रही है। पुलिस के मुताबिक आरोपी सेक्स एक्सटॉर्शन कॉल के रैकेट का हिस्सा था। पुलिस की तरफ से यह भी बताया गया कि सामान्य तौर पर सेक्स एक्सटॉर्शन कॉल में सेक्सुअल नेचर के जो वीडियोज होते हैं उन्हें वायरल किया जाता है। इससे रिलेटेड अभी तक इतनी ही खबर है। अगर इसमें मास्टरमाइंड पकड़ा जाएगा तो आपको tvbharat24 पर देखने को जरूर मिल जाएगा। वहीं आज की तीसरी हेडलाइन की बात करें तो वो निकल कर आ रही है मणिपुर से। मणिपुर में एक पुराना कोई उग्रवादी ग्रुप था, उसकी तरफ से अब मैतेई लोगों को एक और धमकी मिली है। और धमकी मिलने से पहले आप ये जान लीजिए ये ग्रुप है क्या। इस ग्रुप का नाम है national socialist council of Naga League Isak Muivah. ये इस पूरे ग्रुप का नाम है, जिसके जो महिला विंग है उसकी तरफ से ये पूरी धमकी है। और धमकी है क्या पहले वो जान लीजिए। दरअसल आज से कुछ दिनों पहले यानी 19 जुलाई को एक वीडियो वायरल हुआ था दो कुकी महिलाओं का कथित तौर पर, जिसके अंदर उन महिलाओं को परेशान किया जाता है और उनका साथ में जो गैंगरेप होता है उनकी सारी वारदात को लेकर ये जो आतंकवादी गुट है या फिर ये जो मिलिटेंट ग्रुप है ये काफ़ी ज़्यादा आहत हुआ है। वैसे बता दें ये मिलिटेंट ग्रुप पहले हुआ करता था, अब इन्होंने शांति समझौता करके वापस पब्लिक के साथ में नॉर्मल घुल मिलकर रहने लगे हैं, लेकिन फिर से इन एक्टिव हो चुके हैं और धमकियां देना शुरू कर चुके हैं। अब इनके जो महिला गुट है उसने कहा क्या है पहले वो जान लीजिए। दरअसल एन एस डब्ल्यू ओ एन की जो अध्यक्ष है होसेलेनी अचूमी, उन्होंने ये कहा कि वो मणिपुर की भयानक स्थिति देखकर स्तब्ध है। यहाँ महिलाओं के अधिकार, खासकर उनकी आजीविका और सम्मान दोनों को खतरा है। मणिपुर में पूरी मानवता पर हमला हो रहा है। राज्य में ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ। लोगों और मीडिया के सामने महिलाओं और लड़कियों को निर्वस्त्र करके घुमाया गया है, उनका उत्पीड़न हुआ है। महिलाओं के लिए इससे ज़्यादा डरावना और क्या हो सकता है। ये घटना दिल को दहला देने वाली है। एक इंसान के रूप में महिला के साथ में इतना बुरा क्या हो सकता है। इससे बेटे और पति को पीट पीट कर मारा गया है और उसकी बेटी का भी गैंग रेप हुआ है। साथ में होसलिंग ने यह भी कहा कि ये लिंग आधारित हिंसा की परिकाष्ठा है। कोई भी समाज या संगठन इस पर चुप नहीं बैठ सकता, चाहे वो किसी भी सामाजिक और राजनीतिक संगठन या फिर भाषा से ताल्लुक क्यों ना रखता हो। अब इसके अंदर उन्होंने धमकी तो दी है, लेकिन अभी उन्होंने वो करने क्या वाले हैं इसके बारे में कोई भी अपडेट नहीं है। अगर कुछ अपडेट आएगा तो आपको देखने को जरूर मिल जाएगा। आप ऐसे कोयला घोटाला किन किन लोगों को याद होगा? उसमें होने वाला इतना बड़ा घोटाला था कि वो देश को पूरी तरीके से हिला कर रख देता है। अब इस कोयला घोटाले के अंदर ही एक और अपडेट निकलकर सामने आया है, पहले वो जान लीजिए। दिल्ली की राउंस एवेन्यू कोर्ट ने छत्तीसगढ़ के कोल ब्लॉक यानी Coal Scam के जो आवंटन में अनियमितता से जुड़े मामले में पूर्व सांसद विजय डांड्रा को चार साल की सजा सुनाई है। इसी मामले में उनके बेटे देवेंद्र डांड्रा और messrs J L N T energy private limited के निर्देशक यानी एमडी मनोज कुमार जायसवाल को भी चार वर्ष की कैद की सजा सुना दी गई है। साथ में कोर्ट ने सभी दोषियों को ऊपर पंद्रह पंद्रह लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया है। दिल्ली की विशेष अदालत ने इस मामले में एक और अन्य दोषी यानी पूर्व कोयला सचिव एच सी गुप्ता को भी तीन साल जेल में भेजने की और दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया है। सीबीआई ने अदालत में दोषियों के खिलाफ कई सारे जो सबूत थे वो पेश किए थे और उनका कहना ये था कि इनको और भी कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए, इतने से कुछ भी नहीं होगा। लेकिन क्या ये इन्होंने जो जुर्माना लगाया गया है या फिर इन्हें जो जेल में डाला गया है, क्या वो वाकई में उस कोयला घोटाले की भरपाई कर पाएगा? क्योंकि वो घोटाला तो एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा का था। तो क्या ये न्याय है सही तरीके से? ये आपके ऊपर छोड़ देते हैं सोचने के लिए। वहीं आज की तीसरी हेडलाइन की बात करें तो वो निकल कर आ रही है हमारी संसद भवन से। दरअसल ओम बिरला जी जो कि संसद भवन के स्पीकर है, उनको एक नया पत्र दिया गया है जो विपक्ष पार्टी है, जो उनका गुट है I N D I A, उनके द्वारा। और ये कहा गया कि वो अविश्वास प्रस्ताव लाना चाहते हैं। उनको ये लगता है कि इंडिया के अंदर जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, उनके जो सांसद है वो पीछे हट चुके हैं और उनकी जो पॉपुलैरिटी है या फिर उनके पास जो बल है, सांसद बल है, वो कम होता जा रहा है। अब इससे जुड़ी हुई पूरी खबर क्या है वो भी जान लीजिए।
संसद का मानसून सत्र पहले दिन से ही विपक्ष के हंगामे की भेंट चढ़ रहा है। दरअसल वह मणिपुर में तीन मई से जारी हिंसा के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जवाबदेही जानना चाहते हैं। इस हिंसा पर बहस करने की मांग लगातार हो रही है। हालांकि गृह मंत्री अमित शाह और राजनाथ सिंह समेत कई बड़े बड़े नेता बार बार इस सदन में इस मुद्दे के ऊपर खुलकर बात करने को तैयार हैं, लेकिन विपक्ष इसके लिए तैयार ही नहीं है। वो चाहता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संसद में इस पर जवाब दें। यही जवाब है कि विपक्षी गठबंधन इंडिया की तरफ से कांग्रेस ने बुधवार को संसद में सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस दे दिया है। इसी के साथ ही कांग्रेस ने यह भी कहा है कि सरकार पर लोगों का भरोसा टूट रहा है। वो चाहते हैं कि पीएम नरेंद्र मोदी मणिपुर की हिंसा पर कुछ बोले, लेकिन वो बात ही नहीं सुनते। पीएम सदन के बाहर तो बात करते हैं, लेकिन सदन के अंदर कुछ भी नहीं बोलते। विपक्ष लगातार आरोप लगाता रहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी अहम मुद्दे पर हमेशा ही मौन रहते हैं। इससे पहले भी वो कई सारे मुद्दे जैसे राहुल गांधी की सदस्यता, महिला पहलवान का मुद्दा, अडानी हिंडनबर्ग मामला पर चुप्पी साध चुके हैं। विपक्ष ने कई मांगों के बाद में ये मौन रहने की ही लगातार कोशिश कर रहे हैं। ऐसे वो अविश्वास प्रस्ताव लाकर मोदी के खिलाफ जो उनको हटाने की कोशिश करने में लगे हुए हैं। अब इस अविश्वास प्रस्ताव की बात करें तो नरेंद्र मोदी के खुद के पास 304 सांसद है और टोटल मिलाकर 330 सांसद हो जाते हैं। अगर विपक्ष चाहेगा भी अविश्वास प्रस्ताव लाने की तो उसके बाद में भी वो विफल ही होगा, क्योंकि उनके पास मेजोरिटी सांसद है ही नहीं। अगर ऐसा कुछ होएगा तो आपको tvbharat24 पर देखने को जरूर मिल जाएगा। मैं हूं मनोज सिंह राजपूत, मिलता हूं आपसे एक और वीडियो के साथ में। तब तक देखते रहिए tvbharat24। जय हिंद, वंदे मातरम।